हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पारुल। CookwithParul में आपका बहुत बहुत स्वागत है। गर्मियों में तो दही बहुत जल्दी जम जाता है, पर सर्दियों में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हम फेस करते हैं वो होती है दही जमाने की। दही इतनी इतनी देर तक रखा रह जाता है पर जमता ही नहीं है। सभी लोगों को ज्यादातर ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है कि जल्दी से 2 घंटे में दही हम कैसे जमाएं, और सभी चाहते हैं हलवाई जैसा, मार्केट जैसा गाढ़ा दही, क्रीमी बिल्कुल जमना चाहिए, वो भी फटाफट। सर्दियों में दही को 2 घंटे में कैसे जमाएं और किस तरीके से आपका दही बिल्कुल गाढ़ा और क्रीमी बने, वही मैं आज आपको बताने जा रही हूँ। 3 मेथड में आपको बताऊंगी, तो जान लीजिए विंटर में फटाफट दही जमाने के ये जबरदस्त 3 तरीके। तो सबसे पहले दही जमाने के लिए जो पहली बात है वो ये है कि दही बिल्कुल क्रीमी दूध से ही बढ़िया जमता है, यानी फुल क्रीम दूध लें दही जमाने के लिए। वैसे तो दही आप टोन्ड मिल्क से भी जमा सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि जैसे लस्सी वाले की दुकान पर आप गाढ़ा मलाईदार दही देखते हैं वैसे ही आपका दही जमे, तो उसके लिए सबसे जरूरी है कि जो दूध आप ले रहे हैं दही जमाने के लिए वो बिल्कुल फुल क्रीम होना चाहिए। दूध उबालते वक्त उसमें बिल्कुल पानी मत मिलाइए। सबसे पहले आप दूध को उबाल लें। मैंने यहाँ पर दूध को उबाल लिया है। यहाँ मैंने 1 लीटर बिल्कुल फुल क्रीम दूध लिया है। दूध को बस आपको इतना गर्म करना है कि जब आप उंगली डालें तो वो आपको हल्का गर्म महसूस हो, हल्का सा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो बहुत ज्यादा गर्म है या फिर बिल्कुल ठंडा। तो एक गुनगुना दूध होना बहुत जरूरी है। तो सर्दियों में झटपट दही जमाने का जो पहला तरीका है वो है कैसरोल। कैसरोल वही कैसरोल जिसमें आप रोटी रखते हैं बनाने के बाद, जिससे रोटियां गर्म बनी रहती हैं और नरम रहती हैं, क्योंकि इसके अंदर एक इंसुलेटेड लेयर लगी रहती है जिसकी वजह से ये टेम्परेचर को मेंटेन करता है और रोटियां गर्म बनी रहती हैं। तो सर्दियों में क्योंकि बाहर बहुत ठंड होती है, तो अगर हम कैसरोल में दही जमाते हैं, अंदर का टेम्परेचर मेंटेन रहता है और दही झटपट जम जाता है। ये मैंने लिया है फ्रेश दही। जो मेरा पहले वाला दही था उसमें से मैंने थोड़ा बचा लिया था, जिससे मैं इसको एज अ स्टार्टर यानी जामन की तरह यूज कर सकूं दूसरा दही जमाने के लिए। तो इसी से मैं अब दही जमाऊंगी। तो इसके लिए हम लगभग 1 चम्मच दही लेंगे। सबसे पहले हम कैसरोल में 1 चम्मच के करीब दही लगाएंगे इस तरीके से। इस तरीके से आप दही को फैला लें। अब हम लेंगे दूध और दूध को इसमें थोड़ा सा धार बनाकर डालेंगे इस तरीके से। और ध्यान दीजिएगा, दूध हल्का गुनगुना लिया है हमने। इस तरीके के झाग। एक बार आप वापस इसी जग में पलटें। अब वापस इसी में पलटेंगे। लगभग आप ये 2 से 3 बार उलट पुलट कर लें। इससे क्या होगा कि बहुत ही बढ़िया तरीके से दही बिल्कुल मिक्स हो जाएगा दूध में और दूध थोड़ा हल्का हो जाएगा। आप झाग देख रहे हैं, इसकी वजह से हल्कापन आ गया थोड़ा सा दही में और दही फिर जल्दी जमता है। तो मैं एक बार और करती हूँ, लगभग 3 बार हो जाएगा।
और अब दही बिल्कुल बढ़िया मिक्स हो गया है और दूध भी देखिए हल्का झाग ऊपर आ गया है, हल्का हो गया है। एक तो ये तरीका है कि आप जग से उलट पुलट कर लें। दूसरा तरीका ये है कि आप जो मैंने दही लगाया उसमें जब आपने दूध डाला तो एक बीटर लें और बीटर से अच्छी तरीके से फेंट लें, मिक्स कर लें। तो ये भी एक तरीका है कि आप वहीं की वहीं दही को मिक्स कर सकते हैं। अब हमें ये करना होगा कि हम लगा देंगे इसका लिड, जिससे कि इसका टेम्परेचर अंदर बिल्कुल बढ़िया बना रहे। और अब क्योंकि हमें चाहिए सर्दियों में बहुत जल्दी दही, कि 2 घंटे में बढ़िया दही जम जाए, तो इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी एक टॉवल या फिर शॉल की, जिससे कि इसको चारों तरफ से हीट मिलती रहे और दही फटाफट जम जाए। देखिए मैं ले रही हूँ यहाँ पर एक शॉल। शॉल सभी के घर में होता है, विंटर में निकले हुए रहते हैं। अगर आप शॉल नहीं यूज करना चाहते तो आप यहाँ पर मोटी टॉवल का भी यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर शॉल में जो हमने कैसरोल में दही रखा था, यानी कि इस बॉक्स में, उसको अच्छी तरीके से चारों तरफ से लपेट देंगे और एक सुरक्षित जगह पर जहां थोड़ी सी गर्माई हो वहां पर आप इसको रख दें, जैसे कि कबर्ड के अंदर रख सकते हैं, किसी कोने में आप ढक करके रख दीजिए। तो इस तरीके से आप जहां भी किचन की जो वार्म जगह हो, थोड़ी गर्माई रहती हो, उस जगह से अलमारी के अंदर या कहीं भी आप सुरक्षित इसको रख दें, कोई इसको टच ना करे। 2 घंटे बाद हम इसको चेक करेंगे कि दही हमारा कैसा जमा है। तो इसको मैं रख देती हूँ। ये है फर्स्ट तरीका। अब मैं आपको दिखाऊंगी दूसरा तरीका। कैसरोल में मैंने 250 ग्राम दूध से दही जमाया है। अब जो नेक्स्ट तरीका है वो है कुकर। आप कुकर में भी बहुत ही झटपट दही जमा सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, आप कुकर को रखिए गैस पर, गैस को ऑन करेंगे और कुकर को 5 मिनट के लिए अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। दूसरे तरीके में भी हमें ये याद रखना है कि दूध हमारा गुनगुना होना चाहिए, बहुत ज्यादा गर्म नहीं और बहुत ज्यादा ठंडा नहीं, बिल्कुल ऐसा कि आपने उंगली डाली, हल्का सा आपको गुनगुना फील हुआ। तो बस ऐसा हमें दूध इसके लिए चाहिए होगा। तो ये मेरा दूध तैयार है। अब हम जमाते हैं दही। सबसे पहले आप एक बोल लीजिए। आप बोल किसी भी तरीके का ले सकते हैं, या मैंने स्टील का बोल लिया है। और इसमें हम लेंगे लगभग 1 छोटी चम्मच, मैंने यहाँ दही लिया है, फ्रेश दही जामन के लिए, यानी इसको हम स्टार्टर बोलते हैं। इसके बगैर हम दही नहीं जमा सकते हैं। हम इसमें लगा देंगे उसी तरीके से। और अब हम लेंगे दूध हल्का गुनगुना और इसी तरीके से झाग बना करके इसमें डालेंगे। जैसे मैंने बताया, या तो आप बीटर से अच्छी तरीके से इसको फेंट लें या फिर आप उलट पुलट कर लें 2-3 बार। इससे बहुत ही बढ़िया दही जमता है।
ये देखिए, इस तरह से झाग आ जाने चाहिए जिससे कि दूध थोड़ा हल्का हो जाए। कुकर बहुत बढ़िया गर्म हो गया है। ऐसा जब हम हाथ लगाएंगे तो हमें बहुत अच्छी हीट महसूस होगी, इसका मतलब कुकर बढ़िया गर्म है। अब हम बर्तन को इस तरीके से कुकर में रख देंगे, गैस को बंद कर देंगे। तो इस तरीके से बर्तन को गर्म कुकर में अंदर रख देंगे थोड़ा सावधानी से, और उसके बाद हम इस पर लिड लगा देंगे इस तरीके से। और हमें विसिल को लगे रहने देना है, वरना अगर आपने विसिल हटा दी तो सारी स्टीम यहाँ से निकल जाएगी। विसिल लगा देने से ये पोर्शन बंद रहता है और स्टीम अंदर बनी रहती है और उसकी गर्मी से दही बहुत ही जल्दी जम जाता है। कुकर को मैंने उतार लिया है गैस पर से और अब हम टॉवल से इस कुकर को ढक करके एक सुरक्षित जगह पर जहां थोड़ी सी गर्माई हो या बिल्कुल सावधानी से जहां इसे कोई डिस्टर्ब ना करे, टच ना करे, इस तरह ढक करके रख देंगे लगभग 2 घंटे के लिए। और 2 घंटे बाद हम चेक करेंगे कि दही जमा है या नहीं। अब जैसे गर्माई वाली जगह होती है, कबर्ड के अंदर रख सकते हैं और इस तरीके से जैसे मैंने बताया ढक करके रखें तो जल्दी दही जम जाता है। अब आता है तीसरा तरीका। तीसरे तरीके में जो सबसे पहली चीज है वो ये है कि आप दही को छोटे छोटे बोल्स में या छोटे बर्तन में जमाएं। उससे क्या होता है कि दही कम क्वांटिटी होने के कारण उसमें गर्माई बनी रहती है। जैसे छोटे मुंह का कोई बर्तन हुआ या इस तरीके का कोई सेरेमिक आप कुल्हड़ ले लीजिए जैसे मैंने लिया है, तो इसमें इसका ऊपर का मुंह छोटा होता है, अंदर दही की मात्रा भी कम होती है जो हम जमाते हैं, जिसकी वजह से दही फटाफट जम जाता है। तो इस तरीके से किसी छोटी चीज में आप अलग अलग 2-3 बोल्स में अलग अलग दही को जमाने से दही बहुत जल्दी जमेगा, समय कम लेगा। तो हमने ले लिया है ये कुल्हड़ और अब हम इसमें लगाएंगे थोड़ा सा दही, क्योंकि ये कम है तो हम सिर्फ थोड़ा सा आधा छोटी चम्मच के करीब इसमें दही लगाएंगे। इस तीसरे तरीके में हमें दो चीज याद रखनी है, छोटा बर्तन और हम जमाएंगे इसे माइक्रोवेव या अवन में। माइक्रोवेव या अवन को आप प्री हीट कर लीजिए। तो अब मैं इसमें डालती हूँ गुनगुना दूध, इस तरीके से उलट पुलट करेंगे। अब इसके ऊपर आप ढक्कन लगा दें या फिर आप फॉइल लगा दें। मैं यहाँ फॉइल लगा देती हूँ। एक रबर बैंड इसके ऊपर मैंने इस तरह चढ़ा दी है, इसे पैक हो गया। इसको अब मैं प्री हीटेड माइक्रोवेव में रख दूंगी। याद रखिए माइक्रोवेव आपको स्विच ऑफ कर देना है, अवन हो या माइक्रोवेव बंद कर दें, स्विच उसका बटन बंद कर दें, उसके बाद ही आप इसको रखें। कि हमें माइक्रोवेव या अवन को सिर्फ अंदर से गर्म करना है, जिससे दही को चारों तरफ से हीट मिलती रहे और वो फटाफट विंटर में जम जाए। मैंने माइक्रोवेव को ऑफ कर दिया है, बिल्कुल बंद है, अंदर से ये गर्म है, तो मैं इसको रख देती हूँ अंदर इस तरीके से और माइक्रोवेव को कर देते हैं बंद।
अब हम 2 घंटे के लिए इसको इसी तरीके से अंदर गर्माई में रहने देंगे और 2 घंटे बाद हम चेक करेंगे कि हमारा दही कैसा जमा है। 2 घंटे हो चुके हैं, तो चलिए कैसरोल वाले दही को चेक कर लेते हैं। वाह, और आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया दही जम गया है, हिल भी नहीं रहा है, एकदम परफेक्ट। तो ये देखिए कितना बढ़िया दही कैसरोल में जम गया है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना बढ़िया आप देख सकते हैं गाढ़ा दही जमा है, बिल्कुल बाजार जैसा जो हलवाई का दही होता है। आप गौर से देखिए, एकदम थक्केदार। जब मैंने इसको चम्मच से निकाला तो आप ये देखिए बिल्कुल पानी नहीं है, एकदम थक्केदार ये दही जमा है। तो ये लग रहा है कि ये हमने घर में जमाया है, बिल्कुल जहां आप लस्सी वगैरह पीते हैं वहां देखा होगा इसी तरीके का एकदम गाढ़ा थक्केदार दही होता है। तो इस प्रोसेस से आप जाड़े में भी बढ़िया क्रीमी दही झटपट जमा सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये प्रोसेस बढ़िया लगा होगा। तो चलिए अब दूसरा वाला भी चेक कर लेते हैं। माइक्रोवेव से भी दही को निकाल लेते हैं। तो चलिए इसको चेक कर लेते हैं कि ये जमा है या नहीं और कैसा जमा है। वाह, बिल्कुल कुल्हड़ वाला दही। ये देखिए आपके भी मुंह में पानी आ जाएगा देख के, कितना बढ़िया दही जमा है, कितनी जल्दी और माइक्रोवेव वाले प्रोसीजर से। तो इसी तरीके से आप भी जरूर ट्राई कीजिएगा। और मुझे ये कुल्हड़ वाला दही बहुत अच्छा लगता है क्योंकि इसमें आप चीनी ऊपर से डालिए या बूरा, बहुत ही टेस्टी लगता है फिर ये दही। तो अब मैं आपको इसको स्पून से दिखाती हूँ। तो ये देखिए एकदम आइसक्रीम की तरीके से दही निकल रहा है। तो ये होता है मटका दही। आप सोच रहे होंगे ऊपर वाला दही कहाँ गया, दही ले गया मेरा बेटा, उसको बहुत पसंद है दही, और वो उसने देखा कि मम्मा ने इतना अच्छा जमाया है और वो फटाफट से आकर लेके चला गया। तो चलिए अब कुकर का भी दही चेक कर लेते हैं कि कैसा जमा है। वाह, आप देख सकते हैं कि कुकर में दही बिल्कुल परफेक्ट जमा हुआ है। ये देखिए मैं निकालती हूँ। तो कुकर में भी आपने देखा कि बहुत ही बढ़िया दही झटपट जम जाता है। तो जो प्रोसेस से मैंने बताया है बिल्कुल वही आप फॉलो कीजिए, कुकर में भी दही आपका बढ़िया जम जाएगा। और देखिए 2 घंटे का टेम्परेचर पर डिपेंड करता है कि अगर टेम्परेचर परफेक्ट मिलता है कुकर या कैसरोल या माइक्रोवेव में तो 2 घंटे में परफेक्ट दही जम जाता है। अगर टेम्परेचर प्रॉपर नहीं मिला है, उसको इतनी हीट नहीं मिल पाई है, तो हो सकता है आधा घंटा ज़्यादा लग जाए। तो इस तरीके से आप मैनेज करें कि जो टेम्परेचर है वो उसे परफेक्ट मिले और आपका दही जल्दी जम जाए कम समय में। तो मैं ये आपको दिखाती हूँ।
और ये देखिए कितना क्रीम की तरीके से ये कट हुआ है, बिल्कुल थक्केदार, बहुत ही बढ़िया दही, एकदम हलवाइयों जैसा प्रेशर कुकर में भी जम गया। बस इसके लिए ज़रूरी कंडीशन यही है कि दूध आपका फुल क्रीम होना चाहिए, तभी उसमें ये गाढ़ापन आएगा। और बिल्कुल भी दूध में उबालते वक्त पानी मत मिलाइए। और दूसरी बात ये, जो आप स्टार्टर लेते हैं यानी जामन लेते हैं दही जमाने के लिए, वो खट्टा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर वो खट्टा होगा तो दही पानी छोड़ देगा और दही जो है खट्टेपन पर जमेगा। तो आपने देखा कि हम ये 3 ट्रिक अपनाकर कितनी जल्दी किसी भी मौसम में दही को बढ़िया जमा सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये 3 ट्रिक जो आपको विंटर में भी दही जमाने में मदद करेंगी ज़रूर पसंद आई होंगी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो हमेशा की तरह मेरे वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा सभी लोगों के बीच शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching Cook with Parul.